अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आप सबके? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी एकदम ठीक हूँ। आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही अच्छी सी मज़ेदार और खाने में बहुत टेस्टी सी मैं आपके लिए आज लाई हूँ gajar ki kheer की recipe. तो जी विंटर चल रहे हैं और गाजर इस टाइम बहुत अच्छी आ रही हैं, तो आप लोग भी एक बार ज़रूर मेरी रेसिपी से gajar ki kheer बनाएं। यकीनन आपको ये जो खीर है ना बहुत पसंद आने वाली है और बहुत ही मज़ेदार सी बनी थी और खाने में बहुत टेस्टी थी। तो एक बार आप लोग ज़रूर gajar ki kheer मेरी रेसिपी से बनाएं। तो देखिए जी यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पे मैंने डेढ़ लीटर के करीब दूध लिया है। दूध जो है ना वो फुल फैट दूध है। तो जब भी आप खीर बनाएं तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना दूध आप लोग फुल फैट ही लें, उससे जो है ना खीर बहुत ही अच्छी और टेस्टी खीर बन के तैयार होती है, क्योंकि उसमें फ़ैट होता है ना पूरा, तो उससे मलाई जो है ना वो बहुत अच्छी आती है हमारी खीर में। तो आप देख सकते हैं मैंने दूध को जो है ना उबालने के लिए रख दिया था और आप देखें कितने अच्छे से इसके ऊपर जो है ना मलाई सी आने लगी है। यहाँ पे मैंने आधी कटोरी चावल लिए थे, चावल भी इसके अंदर जाएंगे। इसे मैंने जो है ना दस पंद्रह मिनट के लिए भिगो के रख दिया था और फिर मैंने इनको जो है ना पीस लिया है। और साथ ही यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, दो मैंने मीडियम साइज़ की गाजर ली थी। गाजर को अच्छे से धो के छील के और मैंने कद्दूकस से इस तरह से मैंने इसको कस लिया है। थोड़ा मोटा मोटा मैंने इसे कसा है। जब ये हम दूध में डालेंगे, जब हम खीर को पकाएंगे तो गाजर और चावल जो है ना हमारे अच्छे से पक जाएंगे, एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे। तो देखिए दूध उबलने लगा है अच्छी तरीके से। दूध में मैंने दो छोटी इलायची यानी कि मैंने दो हरी इलायची इसके अंदर ऐड करी थी। उसका टेस्ट जो है ना हमारा बहुत अच्छा इलायची का जो है ना फ्लेवर आता है हमारे दूध के अंदर। अब देखिए जी यहाँ पे मैंने जो चावलों को उबा पीस के रखा था ना वो भी मैंने चावल दूध के अंदर डाल दिए हैं। साथ ही जो मैंने गाजर को घिस के रखा था वो भी मैंने दूध के अंदर ऐड कर दी है। अब बस हम यहाँ पे गैस जो है ना मीडियम रखेंगे और बस हम इसे इसी तरीके से पकाते रहेंगे। तो बस तेज़ गैस पे नहीं पकाना है, अगर तेज़ गैस पे हम इसको पकाएंगे तो दूध जो है ना हमारा जल्दी ठीक हो जाएगा। तो बस अभी हमें गाजर भी गलानी है और साथ ही जो हमने चावल पीसे हैं उन्हें भी हमें अभी गलाना है। तो बस यहाँ पे गैस जो है ना हम स्लो ही रखेंगे और इसे ऐसे ही चलाते रहेंगे। अच्छा जी, जब भी जब खीर बनाए ना आप तो इसे बस चलाते रहें, नहीं तो जो है ना चावल और गाजर जो है ना नीचे तले में लग जाएंगे, उससे जो है ना हमारी खीर में जलने की स्मेल आने लगेगी। तो बस आप इसके अंदर चम्मच चलाते रहें। और जो मैंने इसके अंदर ड्राई फ्रूट डाले थे वो भी मैं अभी आपको दिखाती हूँ। तो एक बार आप लोग ज़रूर विंटर चल रहे हैं, आप लोग एक बार gajar ki kheer अपने घर में बनाएं और बहुत ही टेस्टी ये खीर बनती है और खाने में बहुत ही यम सी ये खीर होती है। तो एक बार आप लोग भी ज़रूर मेरी रेसिपी से बनाकर देखें। और अगर आपको आज की मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कर दें। साथ ही अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप लोग मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मेरे चैनल का नाम है kgn cooking channel. और अगर वीडियो अच्छी लगा करे तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में भी कुछ ना कुछ आप लोग लिख दिया करें। अब देखिए जी, यहाँ पे जो है ना मैं इसे पाँच से दस मिनट तक इसी तरीके से मैं इसको चलाती रहूँगी और इसे अच्छे से पकाऊँगी ताकि जो गाजर और हमने इसके अंदर चावल जो मिलाए हैं ना, वो चीज़ें हमारी अच्छे से पक जाएँ। तो देखिए यहाँ पे कितने अच्छे से इसमें उबाल आने लगा है। तो बस हमें इसी तरीके से इसे पकाना है और जितनी देर हम इसे पकाएंगे ना, उतनी ही टेस्टी ये हमारी खीर बनके तैयार होती है। तो देखिए कितनी अच्छी सी बनी है और जो ये दूध है ना फुल फैट, इससे तो खीर में बहुत ही और अच्छा टेस्ट आ जाता है क्योंकि इसकी मलाई जो है ना वो बहुत अच्छी आती है। तो अभी हम इसे साइड से कर देते हैं, गैस हमने स्लो ही कर दिया था और खीर पकने देते हैं। यहाँ पे मैंने एक पैन रखा है, पैन के अंदर मैंने एक चम्मच देसी घी ऐड करा है और यहाँ पे मैंने थोड़े सारे ड्राई फ्रूट लिए थे, मखाने थे, किशमिश थी, चिरौंजी, गोला और काजू थे। इन सब चीज़ों को जो है ना हम इस घी के अंदर रोस्ट कर लेंगे। सारी जो भी ड्राई फ्रूट हैं इनको हम इस घी के अंदर दो से तीन मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे, फ्राई करके। और हम इन सब चीज़ों को जो है ना दूध के अंदर ऐड कर देंगे। थोड़े सारे मैंने रोक के रखे हैं, वो मैं ऊपर से गार्निशिंग के लिए रखूँगी। तो बस दो तीन मिनट के लिए हम इन्हें घी में फ्राई करेंगे और फिर हम इन्हें ऐसे ही दूध में डाल देंगे। तो इसका जो है ना फ्लेवर जो हम लोग देसी घी के अंदर ये जो मेवा को जो हम फ्राई करते हैं ना, तो इसका टेस्ट भी खीर के अंदर बहुत अच्छा आता है। तो बस अब हम इन्हें फ्राई करने के बाद सीधा ऐसे ही हम इन्हें दूध के अंदर डाल देंगे और बस फिर हम इन्हें अच्छे से मिक्स करके और इन्हें पकने के लिए रख देंगे। तो देखें कितनी अच्छी सी मलाई ऊपर आने लगी है और बहुत अच्छी सी ये खीर बन के तैयार होती है। तो बस अब जो हमने दो, दो तीन मिनट और इसे हम पकाएंगे ऐसे ही और बहुत अच्छे से बनाएं, बहुत अच्छी खीर बन के तैयार होगी ये आपकी। तो बस अब यहाँ पे हम मेवा को डाल देंगे। डालने के बाद हम इसे फिर से पकाएंगे थोड़ी देर के लिए। तो एक बार आप लोग ज़रूर बनाएं और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये आज की खीर गाजर चावल की खीर आपको कैसी लगी। तो बस देखें अब दूध जो है ना हमारा हल्का हल्का थिक होने लगा है। और अभी गाजर मैंने देखी थी स्पून से, तो गाजर जो है ना हल्की सी बस एक कनी रह गई थी सॉफ्ट होने के लिए। वैसे तकरीबन ये सॉफ्ट हो चुकी थी, लेकिन मैं अभी इसे पाँच दस मिनट के लिए अभी मैं इसे और सॉफ्ट करूँगी गाजर को। तो बस एक बार आप लोग बनाएं और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी, आपको ये मेरी मीठा कैसा लगा। यहाँ पे देखें मैंने कुछ जो है ना मेवा रोक ली थी क्योंकि मुझे ऊपर से गार्निशिंग के लिए भी रखना है, ऊपर से इसे अच्छे से डेकोरेट करना है। तो बस अभी मैं आपको शक्कर दिखाती हूँ क्योंकि हमें अभी हमने शक्कर इसके अंदर ऐड नहीं करी है, क्योंकि शक्कर हम पहले डाल देते हैं ना तो हमारी जो खीर है ना वो चिपचिपी टाइप की हो जाती है। तो इसलिए खीर में जब भी आप बनाएं तो शक्कर जो है ना लास्ट में ही आप ऐड करें, जब आपको लगे कि हाँ हमारी खीर जितनी हमें ठीक रखना है इतनी हो गई है, जब भी आप लोग लास्ट में ही शक्कर का इस्तेमाल करें। तो आप चाहें तो इसे गुड़ में भी बना सकते हैं, गुड़ में भी ये खीर बहुत अच्छी बन के तैयार होती है और शक्कर में भी ये बहुत अच्छी बन के तैयार होती है। मैंने इसे शक्कर में बनाया है। तो बस अब यहाँ पे देखें बहुत अच्छे से दूध पक गया है और दूध अब थोड़ा थिक होने लगा है। तो बस अब हम इसके अंदर जो है ना शक्कर को ऐड कर देंगे। कितने अच्छे से ये पकने लगी है और काफ़ी अच्छी सी हो गई है, काफ़ी जितनी मुझे चाहिए थी उतनी ये थिक हो गई है। अब हम इसके अंदर शक्कर को डाल देंगे। शक्कर डाल के बस हम इसे दो से दो, दो या तीन मिनट के लिए ही बस हम इसे लो फ्लेम पे पकाएंगे, ताकि जो हमने इसके अंदर शक्कर ऐड करी है ना वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। और बस फिर हम गैस को जो है ना बंद कर देंगे और दो तीन मिनट इसे रखेंगे ताकि ये थोड़ी ठंडी हो जाए। फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि कितनी बढ़िया सी ये खीर बन के तैयार हुई थी। बहुत मज़ेदार सी ये खीर बनी थी एकदम। तो एक बार आप लोग ज़रूर बनाएं और मुझे भी ज़रूर बताएं कि आपको आज की ये मेरी रेसिपी कैसी लगी gajar kheer की। तो बस अब यहाँ पे मैं जो हूँ ना गैस को बंद कर दूँगी क्योंकि शक्कर जो है वो अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसे ना सर्विंग बाउल में मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। बहुत ही यम सी ये खीर बन के तैयार हुई थी। देखिए जी, यहाँ पे मैंने सर्विंग बाउल लिया है। अब मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। और अभी ये मतलब मैंने इसे इतना ही ठीक रखा है। अभी हम इसे जो ठंडी होगी ये जब हम इसे ठंडा करके खाएंगे ना तो ये और भी ठीक हो जाएगी। तो बस मुझे इतनी ही रखनी थी। तो देखिए जी, यहाँ पे मैंने एक बाउल के अंदर निकाल दी है। अभी ये गरम गरम है और देखिए कितनी अच्छी सी बनी है। मैं आपको स्पून से दिखा रही हूँ, बहुत अच्छी बनी थी, मज़ेदार सी ये खीर बन के तैयार हुई थी। अब जो मैंने ड्राई फ्रूट रोक के रखे थे ना गार्निशिंग के लिए, बस वो मैं सब इनके ऊपर डाल दूँगी। पहले मैंने इसमें गोला डाल दिया है, फिर मैंने थोड़ी सी किशमिश रखी थी रोक के और थोड़ी चिरौंजी रखी थी, थोड़े से काजू थे। बस जो भी चीज़ें हैं वो मैं अभी इसके अंदर डाल दूँगी। आप चाहें तो इसमें जो जो आप मेवा डालना चाहें आप डाल सकते हैं। आप काजू, बादाम, पिस्ता जो भी आप चाहें वो आपकी मर्ज़ी है, आप लोग डाल सकते हैं। लेकिन मैंने सिर्फ इसके अंदर यही डाला था। बस मैं इसे अच्छे से गार्निशिंग करने के लिए गार्निशिंग करूँगी और देखें बहुत अच्छी सी ये खीर बनी थी, मज़ेदार सी बनी थी।
तो जी मिलते हैं फिर से कोई नई अच्छी सी रेसिपी के साथ। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए कितनी अच्छी सी ये मज़ेदार सी ये माशाल्लाह कितनी अच्छी दिखने में कितनी अच्छी लग रही है और जितनी अच्छी ये दिखने में लग रही है उतनी ही अच्छी ये खाने में भी थी। तो बस जी मिलते हैं फिर से कोई नई अच्छी सी रेसिपी के साथ। जब तक के लिए आप मुझे इजाज़त दीजिए और अपनी दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।